So what's up guys, welcome to the channel. आप देख ही सकते हैं मार्केट की हालत जो है बहुत ही ख़राब चल रही है। तो I thought कुछ तीन चार अलग अलग डेटा पॉइंट्स मैं आपके साथ शेयर करना चाहता था। अब वो सारे डेटा को हम देख के, ऑन चेन डेटा है, नैनसेन पे मैं कुछ चीज़ें शेयर करता हूँ, एज वेल एज नैनसेन वालों ने Twitter पे एक बहुत सही चीज़ शेयर की थी, uh, वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। अब उस डेटा का हम कितना फ़ायदा उठा सकते हैं वो तो अब हमारे हाथ में है, बाकी तो I thought why not share it with you, just because मैं थोड़ा बहुत एक्सप्लोर कर रहा हूँ। अभी मुझे कुछ कंक्लूसिव थॉट्स यहाँ पे नहीं मिले, यानी कि जिसके ऊपर मैं बहुत बड़ा कोई एक्शन ले सकूँ, बट मैं आपके साथ फिर भी इंटरेस्टिंग चीज़ें कुछ शेयर करना चाहता हूँ। तो नैनसेन वगैरह पे जाने के पहले ना बहुत एक और ही ज़्यादा अच्छी इंटरेस्टिंग चीज़ है ना, बहुत सारे लोग बोलते हैं क्रिप्टो मार्केट में पैसा कैसे बनाया जाए, राइट। आप देख रहे हैं यहाँ पे मार्केट में बहुत बड़ी रेक्ट सिचुएशन हुई है ना। अब दो तीन तरीके होते हैं पैसा बनाने के, है ना। ट्रेडिंग है, काम कर सकते हो, बट आप जुगाड़ भी कर सकते हो, ठीक है। आप बिजनेसमैन की तरह सोच सकते हो। कैसे बिजनेसमैन की तरह सोच सकते हो मैं आपको दिखाता हूँ। तो मैं देख रहा था कि यार मेरा ना, मैं डोमेन देखूँ क्या, मेरा ई एन एस डोमेन का क्या है। मैंने तो ख़रीदा नहीं था, मैं कुछ इसमें हूँ नहीं। तो मैंने देखा तो पता लगा कि अनअवेलेबल है, किसी ने ख़रीद रखा है मेरे नाम का <laughs> shivam chhuneja डॉट ईथ, है ना। अब ये बंदे ने ख़रीद रखा है। फिर मैंने कहा एक मिनट, मेरा ख़रीद रखा है तो क्या क्रिप्टो जार्गन भी है? तो क्रिप्टो जार्गन भी एक बंदे ने खरीद रखा है। अब ये किसने खरीद रखा है, उसके पास क्या है? आप मज़ेदार चीज़ दिखाता हूँ। अब देखो, अब मुझे अगर ख़रीदना ही होगा, मुझे कुछ करना ही होगा ईथ में, एंड मान लो मैं कुछ बड़ा करना चाहता हूँ। अब चक्कर क्या है, अब ये बंदे ने खरीद रखा है, अब मुझे इसको पे करना पड़ेगा। अब ये मांगेगा अच्छे पैसे मेरे से, है ना। तो ये बंदे ने लिटरली, आप नोटिस करो, यो पिकासो, पिक्सॉफ, डीफाई कैपिटल, ये सारे कितने इसने बंदे ने ये सारे डोमेन्स, पांच पेज हैं दोस्तों, पांच पेज इसने डोमेन्स ना सस्ते में ख़रीद रखे हैं, ठीक है। ये देखो, सरकार डॉट ईथ, अयोध्या डॉट ईथ, मुख्यमंत्री डॉट ईथ, मराठा डॉट ईथ, ब्राह्मण डॉट ईथ, फेसबुक पंजाबी में लिखा हुआ है फेसबुक डॉट ईथ, है ना। इसने कितना कुछ P C M C dot ईथ, ये पुणे, पुणे का लग रहा है आदमी, तो ये खरीद रखा है। एक मैं जानता हूँ इंडिया में एक मार्केटिंग में काफ़ी बड़ा नाम है, उन्होंने बहुत सारे लोगों के नाम ऐसे ही खरीद रखे थे, ईथ डोमेन्स, बहुत सारे वेब टू फाइनेंस यूट्यूबर जो हैं इंडिया वाले, उनके नाम के भी। तो बस वही डोमेन फ्लिपिंग है ना, ये भी एक अच्छा तरीका है बाय the way पैसे बनाने का। तो अगर आपको कुछ इंटरेस्टिंग नई चीज़ दिखती है एंड आप रिस्क लेना ही चाहते हो, तो ऐसी किसी चीज़ पे रिस्क लेके भी कभी कभी काम मिल जाता है ना। तो अब मैं इसको अगर दिखाऊँ आपको, जार्गन वाला बंदा है जो जिसने जार्गन का खरीद रखा है वो भी बंदा है, उसने भी ऐसे take money dot ETH, public property dot ETH, क्या क्या नहीं, ये क्या, ये क्या है, ये ये खाना और ये सूप, ये क्या कुछ ले रखा है इसने। तो इसने भी ना, इसके आप देखो, इसके बाईस पेज हैं दोस्तों, पच्चीस के हिसाब से बाईस पेज पर पेज पच्चीस है इसके पास। अब इसने रिन्यू नहीं कराए, आप जैसा कि देख सकते हो सबका ग्रेस पीरियड एंड हो गया। इसने लिया होगा कि जार्गन से मैं बड़े पैसे मारूंगा, दो तीन सौ ईथ मांगूंगा वगैरह वगैरह, बट उसको मिला नहीं है। देखो हिंदी वाले भी इसने ले रखे हैं काफ़ी सारे, अकाउंटिंग वाले, काफ़ी काफ़ी ले लगा बीच में से तेरह, बारह, तेरह नंबर पेज का मैं खोल के दिखाता तो ये भी एक तरीका है दोस्तों पैसा बनाने का, तो I thought I just share it with you. काफ़ी मुझे थोड़ा फन तरीका लगा ये, तो मैंने कहा यार ये भी एक अलग टेढ़ी चीज़ है, ये आपके साथ ज़रूर शेयर करना चाहता था मैं। तो चलो ये तो हो गया। आ, दूसरा क्विकली मैं आपको सीड फ्रेज का लेकर आप में से काफ़ी सारे भाई लोग बात कर रहे थे ना, मैंने बताया था कि मैं देख रहा हूँ सीड फ्रेज प्लेट जो आती है, स्टील की प्लेट आती है जिस पे अपना सीड फ्रेज सेफ रख सकते हैं, आ, उसके बारे में वीडियो बनाऊंगा। तो क्विक मैं आपके लिए एक सेगमेंट यहाँ पे चला देता हूँ, आप चेकआउट कर सकते हो। आपको पता है वॉलेट सिक्योरिटी में सिर्फ वॉलेट को सेफ रखना ही नहीं, सीड फ्रेज को भी सेफ रखना पड़ता है, राइट। एंड मैंने आपके साथ डिस्कस किया था कि एक स्टील प्लेट वाला मेथड भी होता है। तो हमने पार्टनर किया है ब्रिक स्ट्रीट के साथ, जिनके द्वारा हम लाए हैं, आज मैं आपको दिखाता हूँ जो एक्चुअली ये प्लेट है, स्टील प्लेट, ये क्या होती है सीड फ्रेज वाली। तो ये प्लेट है, बट प्लेट के साथ प्लेट पे लिखने के लिए भी एक इंस्ट्रूमेंट आया, मैं आपको एक सेकंड में दिखाता हूँ। तो यहाँ Brick Street by the way एक ओल्ड प्लेयर है इंडियन मार्केट में वॉलेट केसेस के लिए, स्पेशली मैं काफ़ी टाइम से यूज़ करता आ रहा हूँ, तो आप चेकआउट कर सकते हैं ब्रिक स्ट्रीट को भी। तो ये कुछ ऐसी दिखती है प्लेट, और इसके ना बारह वर्ड्स इस तरफ और बारह वर्ड्स इस तरफ लिखने की जगह बनी हुई है। तो यहाँ पे जो मेरे पास मशीन इन्होंने साथ में भेजी है, उसमें यहाँ पे मैं उससे लिख सकता हूँ एंड मेरा सीड फ्रेज सेव कर सकता हूँ। आप सीड फ्रेज आप पूरे पूरे वर्ड लिखना चाहें तो पूरे वर्ड लिख सकते हैं, अगर आप सिर्फ चार लेटर लिखना चाहें तो पहले चार लेटर लिख के भी आपका काम चल सकता है बाय the way, क्योंकि वो वर्ड्स के जो पहले चार लेटर होते हैं वो हर वर्ड के यूनिक होते हैं। It's interesting fact, right. So अगर हम बात करें ब्रिक स्ट्रीट की, बाय द वे आप ये जो है अमेजॉन पे भी अवेलेबल है, एज वेल एज उनकी वेबसाइट पे भी अवेलेबल है। वेबसाइट से करेंगे तो आई थिंक चीपर है बिकॉज अमेजॉन का कट ज़्यादा होता है। एंड बाय द वे मैं सेफपाल के ऊपर भी वीडियो ला रहा हूँ, एंड जिसके लिए again we partnered with Brick Street as well. तो आप एक तो सेफपाल के वीडियो को देखना चाहते हैं मुझे नीचे बता सकते हैं। दूसरा, क्या आप चाहते हैं कि हम एक मस्त सा गिव अवे करें ब्रिक स्ट्रीट के साथ, नीचे मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएं। I think it could be an interesting thing, right. काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ हो सकती है हमारे लिए। सो, ये मशीन uh, साथ में आई है, थर्मो मशीन है ये। इसके साथ ईयर प्लग्स आते हैं, ईयर प्लग्स लगा के आप लिखें जो भी लिख रहे हैं आपकी सीड फ्रेज की प्लेट में। सो, काफ़ी इंटरेस्टिंग है, प्लग में जाएगी एंड आप इसको लिख सकते हैं। इसके ट्यूटोरियल अगर आपको चाहिए तो आपको यूट्यूब पर प्रॉपर ट्यूटोरियल मिल जाएंगे कि इसको यूज़ कैसे करना होता है। But I think this is interesting क्योंकि ये इसका फायदा ये है कि यार हम लोग कागज़ में रखते हैं, कागज़ का प्रॉब्लम इज यस वो कागज़ है, ख़राब हो सकता है, इंक ख़राब हो सकती है। इसका फ़ायदा ये है this is solid, like literally solid. तो I think that makes it काफ़ी काफ़ी ड्यूरेबल। एंड मैं हमेशा से बोलता हूँ कि यार इस तरह की जो चीज़ें हैं सीड फ्रेज को सेफ रखने के लिए वो काफ़ी बेटर है। अब इसको आप basically I also like the fact कि इस पर मैंने अगर सीड फ्रेज लिख लिया है तो मैं इसको इस कवर में डाल के रख सकता हूँ, तो ये सीड फ्रेज भी जो है एक्सपोज नहीं होता और किसी ने देख लिया, ऐसा आपको पॉसिबिलिटी यहाँ पे नहीं आता। तो I think this is pretty cool. And link जो है मैं ब्रिक स्ट्रीट का नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में छोड़ दूंगा, आप चेकआउट कर सकते हैं। And I am very happy by the way कि आई गॉट दिस, उन्होंने भेजा ही हम हमारे लिए। And as I mentioned, link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। For wallets, Brick Street is one of the distributors of all the wallets, specially SafePal का आप लोगों का बहुत ज़्यादा डिमांड था, तो सेफपाल के वॉलेट के लिए मैंने पार्टनर किया है। I will do a proper dedicated demo on the SafePal wallet जो यहाँ पे ब्रिक स्ट्रीट वालों ने मुझे भेजा है, along with the case also. So Brick Street पे केसेस, जैसा कि मैंने आपको बताया, I think that's a very interesting thing. तो वॉलेट केसेस काफ़ी सही हो जाते हैं, हार्ड केसेस जो आते हैं ना, I think that's a pretty cool thing to have. So let's continue with our video. तो all in all guys, Brick Street, of course Brick Street वालों ने वो सीट प्लेट एंड वॉलेट मुझे भेजा था। So it is that barter kind of a partnership, and आपको पता है हम हमेशा से ट्रांसपेरेंट रहा on that front. But Brick Street हालांकि यहाँ पे पेड नहीं है, ये मैंने प्रोडक्ट तो मुझे मिला है, बट ब्रिक स्ट्रीट में बहुत पहले से यूज़ कर रहा हूँ। तो मेरे मामा जिन्होंने मुझे क्रिप्टो में इंट्रोड्यूस किया था, उन्होंने मुझे बताया था ब्रिक स्ट्रीट के बारे में। हार्डवेयर वॉलेट्स का जो हार्ड केसेस आते हैं ना, ब्रिक स्ट्रीट के आते हैं वो, तो मैं काफ़ी पहले से यूज़ कर रहा था, तो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। तो वो सीट प्लेट वो है, आप डिटेल जो कैसे उस पर प्रिंट करना है वो मैं आपके साथ कुछ दिनों में शेयर करूँगा ही करूँगा। तो anyways, moving on to the data वाला पॉइंट दोस्तों, यहाँ पे एक सेकंड में क्विक रिफ्रेश करना चाहता हूँ। Just four hours fifty three million rekt, twelve hours one thirty three million और चार सौ बीस मिलियन चौबीस घंटे में। एंड uh, अब आप मज़ा देखें यहाँ पे क्या मज़ा चल रहा है। क्यों? क्योंकि बिटकॉइन ने ना एक फटाक से छोटा सा एकदम चुन्नू सा पंप लेके फिर फटाक से वापस नीचे यहाँ पे आने लगा। अगर आप उसको छोटे टाइम पीरियड में देखोगे तो तो फोर आवर में यहाँ पे अभी प्रेशर बना हुआ है, अभी मतलब मार्केट में नेगेटिविटी चल रही है। अब वो नेगेटिविटी के चलते हुए हम अगर ऑन चेन डेटा पे थोड़ी सी नज़र रखें तो शायद हमें इंटरेस्टिंग चीज़ें दिख सकती हैं कि वेल लोग क्या कर रहे हैं। अब वो वेल लोग के क्या कर रहे हैं का हम कैसे इस्तेमाल करते हैं वो तो दोस्तों सबका अलग अलग होगा। तो पहले तो मैं वेल ट्रांजैक्शंस दिखाता हूँ, फिर मैं आपको नैनसेन पे लेके चलता हूँ और थोड़ा सा ऑन चेन डेटा की तरफ नज़र मारते हैं। Nine hundred ninety nine B T C transfer from Binance to unknown wallet. तो हज़ार बीटीसी किसी ने ख़रीदा है, ठीक है, हज़ार बीटीसी किसी ने ख़रीदा है इस डंप में, खुश कोई ज़्यादा खुश हो गया इस डंप को लेके। साढ़े सात मिलियन मैटिक जो है अननोन वॉलेट टू बाइनेंस आए बिकने के लिए, ये आए हैं दोपहर को, राइट। सो काफ़ी इंटरेस्टिंग ट्रांजैक्शन चल रहे हैं। पच्चीस हज़ार इथीरियम अननोन वॉलेट से कॉइन बेस, तो वो वो एक सेल प्रेशर जो बनना स्टार्ट हुआ ना, वो खतरनाक सेल प्रेशर बनना स्टार्ट हुआ। बट उसके बाद अब ये तो बड़े ट्रांजैक्शंस ना, ये तो हमको ऊपर ऊपर के ट्रांजैक्शंस देखने को मिल गए। अब अंदर क्या हुआ, ये जस्टिन सुन वाला ट्रांजैक्शन मैं आपको एक सेकंड में दिखाता हूँ। तो पहले जस्टिन सुन वाले ट्रांजैक्शन की बात कर लेते हैं और फिर देखते हैं अंदर ही अंदर यहाँ पे क्या चल रहा है। तो जस्टिन सुन ने 60 million dollars Ethereum stable coins में, यानी कि स्टेबल कॉइन्स में विड्रॉ किए अपने हॉबी से लास्ट चौबीस घंटे में। साठ मिलियन डॉलर्स वर्थ उसने हॉबी से निकाला और उसने जो है यहाँ पे कहाँ डाला है, उसको क्या किया है, उसने उसको आवे पे मूव किया है, उन सारे फंड्स को जो है आवे पे उसने मूव किया है। अब ये टाइमिंग है क्या है, मतलब जैसे ये भाई बोल रहे हैं यहाँ पे कि there is bad timing and there is bad fucking timing, right. So काफ़ी इंटरेस्टिंग पॉइंट यहाँ पे।
अगर मैं आपको दिखाऊँ तो जस्टिन सुन ने बाय द वे रिप्लाई किया इस चीज़ को, नैनसेन के इस ट्वीट को कि क्या है एग्जैक्ट। तो वो वो जो ट्रांजैक्शन है वो जस्टिन सुन ने फिर यहाँ पे बताया कि हमने 100 मिलियन यूएस डॉलर्स इन्वेस्ट किए हैं हॉबी के अंदर। तो उसने बताया we have transferred 100 million USDC to Huobi done. अब ये उसने <laughs> अब किया है, ये इसने जो निकलवाए थे पहले हैं, अब उसने यहाँ पे लिखा ज़रूर है कि normal practice of fund deployment है, steady lads deploying more funds, right, वो वाली याद आती है सबको यहाँ पे। सो, काफ़ी इंटरेस्टिंग है जो यहाँ पे पूरा का पूरा सिनेरियो चल रहा है। तो जस्टिन सुन से थोड़ा सा दूर रहना यहाँ पे बेटर होता है। तो ये सब चक्कर में चलते हुए ट्रॉन का भी काफ़ी नाटक चल रहा है। बाय द वे ट्रॉन पे एक वॉलेट फ्रीज हुआ था कल, हम काफ़ी डिस्कशन कर रहे थे इस चीज़ को लेके, तो वो भी इंटरेस्टिंग चीज़ें यहाँ चल रही है। अब चलते हैं स्मार्ट मनी की तरफ एंड देखते हैं कि जो एक्सचेंजेस पे क्या स्टेबल कॉइन फ्लो रहा है। एंड वो स्टेबल कॉइन फ्लो से हमको थोड़ा सा ना आइडिया हो जाता है दोस्तों कि यहाँ पे वेल्स या मार्केट जो है वो क्या करना चाहती है, राइट। तो अगर मैं स्टेबल कॉइन फ्लो आपको यहाँ पे दिखाऊं, मैं इसको थोड़ा सा जूम इन कर लेता हूँ, ज़्यादा ना चार्ट ना बड़ा नहीं होता है, नैनसेन का ना अजीब सा हो जाता है। इसको मैं एक नए टैब में खोल लेता हूँ, रुको, तो आपको थोड़ा बेटर दिख जाएगा। तो स्टेबल कॉइन फ्लो आप जैसा कि राइट साइड पे देख सकते हैं, स्टेबल कॉइन फ्लो की अगर बात करें दोस्तों तो 9 मार्च को ना 300 मिलियन स्टेबल कॉइन्स जो है आउट हुए एक्सचेंजेस से, 300 मिलियन एक्सचेंजेस से आउट हुए 9 मार्च को। मतलब लोगों ने बेसिकली अपना क्रिप्टो बेचा होगा, स्टेबल कॉइन्स को बाहर कर लिया होगा। अब आज 10 मार्च को अब 120 मिलियन इनकमिंग आ चुका है स्टेबल कॉइन्स एक्सचेंजेस में। एक्सचेंज में कब आता है? जब लोग खरीदना चाहते हैं, तो वो एक्सचेंज में आ गया है 120 मिलियन आज की डेट में ऑलरेडी। अभी 10 तारीख खत्म नहीं हुई है, ये चीज़ आप थोड़ा सा यहाँ पे याद रखें। तो दैट्स दैट्स एन इंटरेस्टिंग चीज़, राइट। जितना कल आउट हुआ था उसका आधा आज ऑलरेडी वापस आ चुका है। तो यूजुअली एक चीज़ और है, जब इस तरह का जो रेगुलेशन रिलेटेड फंड आता है, हालांकि आई आई डू बिलीव कि सिर्फ रेगुलेटेड रेगुलेशन रिलेटेड फंड नहीं है, यहाँ पे सब्सटैंशियली अगर हम बात करें दोस्तों इसमें फंडामेंटल्स की तो थोड़ा सा फ़र्क पड़ेगा। जैसे हमने बीटीसी स्कूल पे थ्रेड लिखा है तो आप ये थ्रेड ज़रूर चेकआउट करें। यहाँ पे एक बात हुई है कि एग्जैक्टली क्या चल रहा है। जो सिल्वर गेट बैंक है, मैंने देखी सिल्वर गेट मैंने वीडियो में कवर कर लिया था सुबह, बट सिलिकॉन वैली बैंक मैंने कवर नहीं किया था। सिलिकॉन वैली बैंक जो है सिक्सटी परसेंट डाउन है एंड यहाँ पे उनको भी प्रॉब्लम आ गई। तो यूएस बैंकिंग सेक्टर पे बहुत ज़्यादा प्रेशर चल रहा है, तो ये सारे प्रेशर के चलते यहाँ पे काफ़ी रिस्की चीज़ें हो सकती है। तो फंडामेंटली आई थिंक चीज़ें थोड़ी सी ना टेढ़ी हैं। ये बहुत एकदम शॉर्ट टर्म पंप आ जाएगा और फिर हम ऊपर चलेंगे वापस पच्चीस हज़ार, वो वाला थोड़ा सा यहाँ पे टफ सिचुएशन लग रहा है अभी के लिए। तो बिटकॉइन में वीकनेस देखने को मिल रही है, प्लस यहाँ पे वॉल्यूम आया नहीं था कि हम थर्टी थाउजेंड वाले पॉइंट पे जाएं। काफ़ी सारे लोग थर्टी थाउजेंड थर्टी थाउजेंड कर रहे थे, मैं तब से बोलता आ रहा हूँ एंड मैंने गाली भी बहुत खाई इस चीज़ के लिए कि तुम बेरिश ही रहो, बस तुम गंदी बात करो, अच्छी बात करो ही मत। बट पॉइंट इज़ यार जो है सो है। अभी अगर नहीं वॉल्यूम दिख रहा है, नहीं ऑन चेन मैट्रिक्स दिख रहे हैं तो क्या कर सकते हैं। अब क्या मुझे पता था ये होगा? हंड्रेड परसेंट नहीं पता था किसी को, नहीं घंटा किसी को पता था। बट अगेन आई थिंक जितना हम बेटर डेटा के साथ डिसीजन ले सकें उतना हमको यहाँ पे डेटा लेना होता है। स्मार्ट uh, मनी की अगर दोस्तों बात करूँ तो 24 फोर आवर्स में आपको दिखाता हूँ स्मार्ट मनी ने क्या किया है। यूएसडीसी 35 मिलियन है, W B T C wrapped bitcoin उन्नीस मिलियन, रैप्ड ईथर आठ मिलियन, लाइडो भी उठा रहे हैं काफ़ी लोग, which is interesting. But last one hour में हम यहाँ पे देख सकते हैं कि क्या लोगों ने बेचा है स्मार्ट मनी, यानी अब स्मार्ट मनी में साढ़े छः हज़ार वॉलेट्स को ये ट्रैक करते हैं एंड उसमें अब इंटरेस्टिंग चीज़ ये आ जाती है कि ऑलमोस्ट छः मिलियन डॉलर्स के स्टेबल कॉइन्स बेच दिए हैं स्मार्ट मनी ने, राइट। एंड कैपिटल यहाँ पे डिप्लॉय किया जा रहा है, राइट, स्टेडी लैड्स। तो वो एक, ये एक इंटरेस्टिंग पॉइंट है जिस पे मैं, मैं नज़र रखे हूँ कि in the next twenty four hours smart money का स्टेबल कॉइन होल्डिंग कैसा मूव करता है, उनका Ethereum holding and bitcoin holding कैसा मूव करता है। बिकॉज अगर मैं वन आवर में आपको दिखाऊँ, एक्सक्यूज मी, तीन लाख डॉलर ही यहाँ पे बिका है इथीरियम। सो अब उन्होंने बेचना बंद कर दिया है टेक्निकली अगर देखा जाए तो। एंड फालतू ऑल्ट कॉइन्स में भी यहाँ पे पैसा डलना <laughs> लग गया। डोंट बाई इनू में भी चौबीस हज़ार डॉलर किसी ने डाल दिए हैं, which is which is interesting which is interesting. So ये थोड़ा सा डेटा मैंने सोचा आपके साथ शेयर किया था। अब इसको कैसे देख सकते हैं, इसको दोस्तों मैं क्यों स्टेबल कॉइन होल्डिंग पे वेट कर रहा हूँ। स्टेबल कॉइन होल्डिंग पे मैं इसलिए वेट कर रहा हूँ बिकॉज उससे मुझे आइडिया होगा कि स्टेबल कॉइन स्मार्ट मनी वाले कब बेचना स्टार्ट कर रहे हैं। एंड अगर हम वेल्स के साथ चल पाएँ तो बहुत ही अच्छा है। तो जैसे जैसे मैं ट्रैक कर रहा हूँ मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगा। ट्वेंटी फोर आवर पीरियड में हम ट्रैक करेंगे इसको, बिकॉज वेल्स जो है वो आधे दिन, पाँच दिन ऐसे वाले ट्रेड्स कम लेंगे। ये वाले जो स्मार्ट मनी है ये वाले थोड़े मल्टीपल डेज मल्टीपल वीक्स वाले ट्रेड्स तो कम से कम लेते ही लेते हैं। दूसरा, अभी मेरे पास जो अपडेटेड डेटा नहीं है वो है स्टेबल कॉइन होल्डिंग्स का। ये मेरे पास जो नैनसेन में डेटा है वो दोस्तों अभी तक आई थिंक लेटेस्ट जो डेटा है इसके पास सात मार्च तक का है। तो एक दो दिन में अभी पता लगेगा कि अब करंट स्टेबल कॉइन होल्डिंग यहाँ पे क्या आ गई है इन लोगों की। बिकॉज अगर मैं अभी भी देखूँ मैनुअली भी अगर मैं इसको कैलकुलेट करने की कोशिश करूँ तो सत्रह परसेंट यू एस डी सी हो गया, चार परसेंट, साढ़े चार परसेंट यू एस डी टी हो गया, यानी साढ़े इक्कीस परसेंट हो गया। आ, नहीं, अभी यहाँ पे भी अपडेटेड नहीं है, ट्वेंटी फाइव मिनट्स को बता रहा है ये अभी, बट आई थिंक यहाँ पे भी अभी ज़्यादा अपडेट होना बाकी है ये डेटा को। तो will keep an eye on this and मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा, चाहे मैं Twitter पे शेयर करूँ, टेलीग्राम पे, या एक वीडियो अपडेट आपको दे दूँ, तो उसके लिए आप ज़रूर चैनल पे जो है बने रहें। But these these data points I wanted to share along with then one more thing which is liquidation levels. <laughs> तो डिफाई की अगर बात करूँ, इसको मैं क्विकली रिफ्रेश कर लेता हूँ सो दैट uh, पुराना ना हो जाए डेटा। हाँ, तो 1.6 बिलियन लिक्विडेटेबल है, यानी कि लिक्विडेट लोग हो सकते हैं 1.6 बिलियन वर्थ। यस, 1.6 बिलियन वर्थ लोग लिक्विडेट हो सकते हैं अभी, जिसमें से इथीरियम चेन पे है 1.6 बिलियन, बाकी तो 20 मिलियन है बाइनेंस चेन पे। तो सब मस्ती जो चल रही है वो इथीरियम चेन पे चल रही है। इथीरियम चेन पे मस्ती यूजुअली जो है वो आ, इनकी चलती है, वेल्स की ही चलती है। Right, so that is going to be an interesting situation all all together. अगर मैं लिक्विडेशन प्राइस की बात करूँ इथीरियम की, तो ये बंदा जैसे बैठा है साढ़े नौ मिलियन डॉलर्स पे, इसका जो लिक्विडेशन प्राइस है वो तेरह सौ नब्बे है, राइट। ये साढ़े सवा सवा तीन मिलियन का इसका पोजीशन है, इसका लिक्विडेशन प्राइस तेरह सौ तेरह है। अगेन इंटरेस्टिंग, कम से कम लिक्विडेशन प्राइस है ये एट्टी नाइन डॉलर्स की लिक्विडेशन प्राइस पे भी लेके बैठा है कोई, which is interesting, quite interesting. So ये आप डीफाई लामा तो फ्री है, नैनसेन चलो पेड है, पर डीफाई लामा पे आप नज़र रखें थोड़ा सा, यहाँ पे आपको थोड़ा आइडिया हो जाएगा कि यहाँ पे बड़े बड़ी पोजीशंस वाले क्या करें। तो आप इसको वैल्यू इन यूएसडी के हिसाब से भी सॉर्ट कर सकते हैं। तो ये seventy three million, seventy three point three million वाला बंदा है, या फिर ये चलो ये fifty nine point four million वाला बंदा है, ये एक हज़ार डॉलर पे लिक्विडेट हो रहा है इथीरियम में। हाँ, ये ट्वेंटी नाइन मिलियन वाला है, ये twelve hundred and fifty dollars पे लिक्विडेट हो जाएगा यहाँ पे, कंपाउंड के ऊपर है ये पोजीशन। सो इंटरेस्टिंग, काफ़ी इंटरेस्टिंग, आपको यहाँ पे मेट्रिक जो है फ्री मिल जाएगा यहाँ पे डीफाई लामा से, तो उस पर आप नज़र रख सकते हैं साथ में। सो दैट्स ऑल गाइस, जैसे कि मैंने बताया ब्रिक स्ट्रीट का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, check them out, do let me know कि आपको कैसा लगता है उनका store and and the front. बाकी मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में with hopefully more interesting data for you guys. तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।